हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल पे और आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ एक ट्रिक जिससे कि आप अपने फ़ोन में जो keyboard है उसको कस्टमाइज़ कर सकते हैं। आप देखते होंगे लोगों के फ़ोन में वो अपने keyboard पर अपनी फ़ोटो लगाई होती है उन्होंने, तो बस वैसा ही कस्टमाइज़ करने जा रहे हैं हम। तो सबसे पहले हमें एक जगह चाहिए जहाँ पे हम keyboard खोल सकें, तो नोट्स में आए हैं। नोट्स में आने के बाद keyboard की टॉप लाइन में आप देख सकते हैं थ्री डॉट पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे थीम का ऑप्शन आ रहा है। अगर आपके में थीम का ऑप्शन नहीं आ रहा तो कोई बात नहीं, नीचे सेटिंग्स का ऑप्शन आ रहा है, हम उस पर क्लिक करके वहाँ पे जाते हैं। तो मैं सेटिंग्स से दिखाता हूँ। सेटिंग्स खोलने के बाद तीसरे नंबर पे थीम का ऑप्शन आता है और यहाँ पे आपको ढेर सारी स्किन्स मिल जाती हैं। तो मैं पहले बैक जाके दिखाता हूँ कि मेरा keyboard अभी फ़िलहाल दिख कैसे रहा है। वो ब्लैक कलर का है और ये गूगल keyboard है बाय the way. तो हम वापस जाते हैं थीम्स में और यहाँ पे अब हम कोई भी सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ कलर है, फिर लैंडस्केप है, फिर लाइट ग्रेडियंट है और डार्क ग्रेडियंट है। डाउनलोड करेंगे और लगा सकते हैं। अब पर लोग अपनी फ़ोटो भी लगा देते हैं। वो कैसे लगाते हैं, यहाँ पे हम प्लस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे मैंने कुछ वॉलपेपर डाउनलोड करे थे एनिमे से रिलेटेड। तो मैं ये वाला सेलेक्ट करता हूँ, लीवाई एक्रेमैन का, अटैक ऑन टाइटन के फ़ैन। तो इसको हम सेलेक्ट करेंगे और एडजस्ट करेंगे कैसे हमें दिखाना है। तो ये ऐसे दिखेगा अप्लाई करने पे। अब हम इसको कस्टमाइज़ कर सकते हैं कि हमारे टेक्स्ट की विजिबिलिटी क्या रहेगी। तो ये परफेक्ट लग रहा है, 44% पे डन करते हैं। अब यहाँ पे keyboard बॉर्डर्स आ रहे हैं, इस पर क्लिक करके देख दिखाता हूँ मैं कैसा दिखेगा। और ये दिखने में अच्छा नहीं लग रहा तो मैं ऑफ ही कर देता हूँ और अप्लाई कर देते हैं। अब हम यहाँ से वापस जाएंगे नोट्स में और मैं आपको दिखाता हूँ कि मेरा keyboard बिल्कुल कस्टमाइज़ हो चुका है। लीवाई का वॉलपेपर इस पर लग चुका है और ये काफ़ी कूल लग रहा है। तो आप भी ऐसे सेलेक्ट कर सकते हैं और बढ़िया बना सकते हैं। अगली वीडियो में और कुछ बढ़िया सा नया सा लाऊंगा। तब तक के लिए bye bye and thank you for watching.